In the given figure A O B C A represents a quadrant of a circle of radius 3.5 centimeter with center O. Calculate the area of the shaded portion. इस शेडेड पोर्शन का एरिया निकालना है। <clears throat> गिवन है कि ये क्वाड्रेंट है एक ए ए ओ बी सी ए, एक क्वाड्रेंट है, सर्कल का वन फोर्थ है यह, और ये एक ट्रायंगल है, इसका बेस पता है और ये हाइट भी पता है, है ना। टू सेंटीमीटर हाइट ही है। हाइट क्यों है टू सेंटीमीटर? हाइट इसलिए है कि यह नाइन्टी डिग्री है, हमें पता ही है, क्वाड्रेंट है, क्वाड्रेंट है तो ये एंगल नाइन्टी डिग्री है, इसलिए इस ट्रायंगल का बेस और हाइट पता है। तो कैसे निकाल सकते हैं हम लोग? इस तरह की एरिया का फॉर्मूला कुछ याद आ रहा है कहीं पे? इसका एरिया नहीं निकाल सकते हम लोग, हम लोग एरिया निकाल सकते हैं इस पूरे क्वाड्रेंट का और इस ट्रायंगल का, है ना। फिगर देख कोई देख कर यही सोचना है हम लोग किसका एरिया निकाल सकते हैं, या तो पूरे क्वाड्रेंट का एरिया निकाल सकते हैं और इस ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं। इधर का एरिया अलग से हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं, दोनों को सब्ट्रैक्ट करने से आएगा। तो निकाल लेते हैं हम लोग अब एरिया ऑफ क्वाड्रेंट क्या होता है, pi by four, one by four pi r square. यह कितना हो जाएगा, one by four into twenty two by seven into three point five into three point five. आसान है यह तो, इसमें तो कुछ नहीं रखा है। ये देखो, अब ध्यान देना, यहाँ पे मैंने सेवन कैंसिल किया है, पॉइंट फाइव रखा है यहाँ पे, <clears throat> बाकी मैं अभी मल्टीप्लाई नहीं करूँगा, ठीक है ना। और यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर नहीं रखा है मैंने पाई की वैल्यू। थ्री पॉइंट वन फोर क्यों नहीं रखा है? क्योंकि मुझे पता है ये थ्री पॉइंट फाइव है, सेवन से कैंसिल हो जाएगा, कैलकुलेशन आसान होगा ट्वेंटी टू बाई सेवन से। ये चीज़ें सीखनी है, फॉर्मूला तो सबको पता है, किताब हर किताब में फॉर्मूला दिया है या नहीं दिया है कि उसको कैलकुलेट कैसे करना है, ठीक है। तो इसको अभी ऐसे ही छोड़ देंगे, इसको अभी सिंप्लीफाई नहीं करेंगे। एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल देंगे। अब ट्रायंगल का कितना होगा, हाफ इंटू बेस है थ्री पॉइंट फाइव, हाइट है टू, टू टू कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आएगा थ्री पॉइंट फाइव। देखो अब यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव है जो कैंसिल नहीं हुआ है, और यह भी थ्री पॉइंट फाइव है, सेम नंबर आ गया ना। तो कैलकुलेशन में हम लोग अब थोड़ा सा और दिमाग लगाएंगे। क्या होगा, दोनों का डिफरेंस लेना है, twenty two by four into zero point five into three point five minus three point five, है ना। अब ये देखो थ्री पॉइंट फाइव है, थोड़ी सी अलजेब्रा लगा दो, थ्री पॉइंट फाइव को कॉमन निकाल दो, नहीं निकालोगे कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंदी होगा, आंसर तो वही आना है, कैलकुलेशन लेंदी होगा, टाइम ज़्यादा लगेगा, और टाइम ज़्यादा लगने के साथ एड ऑन बेनिफिट्स मिल सकते हैं कि कैलकुलेशन में मिस्टेक हो जाए, आंसर गलत आ जाए। ठीक है, अब जब 3.5 निकाल दिया तो यहाँ पे क्या बचा है, 22/4, यह कितना होगा 5.5 इंटू 0.5 माइनस क्या बचेगा, 3.5 तो कॉमन ले लिया है, 1 बचेगा यहाँ पे, तो ये कितना हो जाएगा 3.5 इंटू 5.5 का आधा 2.75 माइनस 1 है ना, 2.75 माइनस 1 को 1.75 लिख दूं मैं। अब कैलकुलेशन आसान हुआ, इंटू 1.75 लंबा करते तो क्या कहते ना यहाँ पे 27.5 आता, ना ये कॉमन निकलता, यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ता, यहाँ भी मल्टीप्लाई करना पड़ता हमें सब कुछ, और यहाँ पे फिर डिफरेंस भी लंबा सा लेना पड़ता। कितना आसान हो गया, 3.5 इंटू 1.75, आंसर आएगा हमारा ऑप्शन ए। क्लियर है? Find the ratio of areas in of inscribed square in a semicircle and a circle while the radius of the semicircle and circle are equal. क्या पूछा गया है? लैंग्वेज थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स हो गई, ध्यान दो। Find the ratio, find the ratio of areas, ratio of area, area का रेशियो निकालना है, ठीक है, यहाँ तक ब्रेक कर दो। ऑफ इंस्क्राइब्ड स्क्वायर, किसका एरिया निकालना है? इंस्क्राइब्ड स्क्वायर का। इंस्क्राइब है मतलब किसी के अंदर है, किसके अंदर है? A semi circle and a circle. एक स्क्वायर है जो सेमी सर्कल के अंदर है, एक स्क्वायर है जो सर्कल के अंदर है, दोनों के एरिया का रेशियो निकालना है। ठीक है, अब सेमी सर्कल कितनी भी बड़ी हो सकती है, सर्कल भी कितनी भी बड़ी हो सकती है, जब तक उसको डिसाइड नहीं करेंगे कितनी बड़ी सर्कल के अंदर स्क्वायर को डालना है, तब तक कैसे निकलेगा एरिया, नहीं निकल सकता है। तो वो दिया है radii of circle and semi circle are equal, मतलब दोनों सर्कल और सेमी सर्कल का रेडियस बराबर है, दोनों के अंदर एक एक स्क्वायर है, उन दोनों स्क्वायर्स का रेशियो निकालना है। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? तो इस तरह से हमारे पास एक सेमी सर्कल है, एक सर्कल है, दोनों का रेडियस बराबर है। अगर यह आर है तो इसका भी रेडियस are है। ठीक है, अब सेमी सर्कल के अंदर एक स्क्वायर बनाना है हमें, कुछ इस तरह का आएगा, और इसी तरह का एक स्क्वायर सर्कल के अंदर भी बनाना है। सर्कल के अंदर थोड़ा बड़ा स्क्वायर बन जाएगा सेमी सर्कल की तुलना में, ये बड़ा स्क्वायर बन गया। डायग्राम थोड़ा गंदा है, काम चला लो, मैनेज करना होगा। ठीक है, तो इसका रेडियस भी आर है, इसका रेडियस भी आर है, है ना, यह सेंटर से ये रेडियस are है। अब इसका एरिया कैसे निकालेंगे इस स्क्वायर का, क्या कर सकते हैं, हमें रेडियस पता है, ये रेडियस हमें पता है, इसका एरिया निकालना है स्क्वायर का। क्या हो सकता है सोचो।
ये यदि आर रेडियस है, है ना, यह आर यहाँ से यहाँ तक सर्कल का रेडियस है, ठीक है। तो इसका अगर स्क्वायर के इस पॉइंट से इस कॉर्नर को अगर ज्वाइन कर दें तो यह भी आर होगा, रेडियस तो बराबर ही होगा। ध्यान देना कैसे निकाल रहा हूँ मैं एरिया, यही ट्रिक है इसमें। यह रेडियस are होगा, ठीक है। तो अब इस पुराने आर को मैं थोड़ा मिटा देता हूँ अभी। <clears throat> हमारे पास रेडियस are है, हमें पता है। <clears throat> अब यदि इसकी साइड को ए मान लेते हैं, है ना, यह साइड अगर ए है तो यह भी ए है, है ना, नहीं यह ए बाई टू है, यह साइड ए है तो ये स्क्वायर का सेम स्क्वायर का मिड पॉइंट है, सेंटर पे मिड, सेंटर जब भी होगा इस साइड के मिड पे होगा, तो यह साइड ए बाई टू हमारे पास आएगी, यही आएगा ना। अब लगा देंगे पाइथागोरस इस राइट एंगल ट्रायंगल में, यह एंगल 90 डिग्री है, मतलब पाइथागोरस है, लगेगा, पाइथागोरस लगेगा तो हमारे पास क्या आएगा, R square is equal to A square plus A by two का स्क्वायर, है ना, R square is equal to five A square by four. तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू मिल गई, कितनी मिल गई, two R divide by root five मिल गया ए का वैल्यू। एक काम तो हुआ, area is equal to two R divide by square root five का पूरे का square is equal to four R square divide by five, ठीक है। अब दूसरे में आ जाओ, यदि दूसरे स्क्वायर को हम लोग देखें तो ये देखो इसका सेंटर जो होगा ये डायगोनल के मिड पॉइंट पे होना चाहिए, तभी तो स्क्वायर उसके अंदर इंस्क्राइब होगा। इन दोनों डायगोनल्स को यदि मैं ज्वाइन कर दूं इस तरीके से तो डायगोनल के इंटरसेक्शन पॉइंट पे हमारा सेंटर होगा, ठीक है। तो इधर भी आर है, यह भी आर है, मतलब क्या हुआ, डायगोनल टू are है, डायगोनल टू are है और साइड को मैं बी मान लेता हूँ इसको, पिछले वाले स्क्वायर से अलग होगा। दोनों सर्कल का रेडियस सेम था, हमें दोनों सर्कल का रेडियस सेम दिया गया, स्क्वायर का साइड तो सेम है नहीं, तो इस स्क्वायर की साइड यदि बी लेता हूँ और यह टू बी हो जाएगा, टू are हो जाएगा तब, और फिर से ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, फिर से पाइथागोरस लगा सकते हैं, मतलब क्या होगा, टू are का square is equal to two times B square, B square plus B square two B square, मतलब बी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, स्क्वायर रूट टू are. आ रहा है या इसको और बताना है? आ रहा है, चलो इतना मान लेता हूँ मैं। तो दूसरा एरिया क्या हो जाएगा, एरिया टू हमारे पास कितना हो जाएगा, स्क्वायर रूट टू are का square is equal to two R square. अब रेशियो ले लेना है, पहले कर लेना है, पहले सेमी सर्कल को लेना है, यह दिया हुआ है। Square in a semi circle पहले है, बाद में सर्कल है, तो पहले सेमी सर्कल को लेना है। Four R square by five is to two R square. R square हमारा कैंसिल होगा, टू हमारा कैंसिल हो जाएगा, फाइव से दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, two is to five, option A. समझ में आया? The lengths of the sides AB, BC and CA of a triangle ABC are 4 cm, 6 cm and 8 cm respectively. Three sectors of circles drawn with centers A, B and C, each with 1 cm of radius, starting and terminating with the sides of the triangle are cut off. Find the area of the remaining portion of the triangle. Question समझ में आया? क्या दिया है हमें? क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, इसलिए सिर्फ लैंग्वेज की बात है। इन सब क्वेश्चन में क्वेश्चन को पढ़ के डिकोड करना है। अगर डिकोड कर लिया तो फॉर्मूला तो सारे मेंसुरेशन के बहुत सिंपल है, एरिया के फॉर्मूला कोई मुश्किल नहीं है इन सब में। क्वेश्चंस अगर पसंद आ रहे हैं तो लाइक करना पेज को, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर सकते हो मुझसे इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए। चलो ध्यान दो, हमें क्या दिया है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी जिसके तीन side A B C B C C A तीनों का लेंथ दिया है चार, छः और आठ। ठीक है, तो पहले तो हम ट्रायंगल बना लेते हैं एक, उसके बाद बात करते हैं। एक मैंने ट्रायंगल मान लो बना ली, कुछ इस तरह का ट्रायंगल होगा, ए बी और सी। हमें तीनों साइड्स की लेंथ दी हुई है। ठीक है, सी दिख नहीं रहा है, कोई बात नहीं, क्या फर्क पड़ता है, कोने पे सी और कुछ नहीं है। चार चार है, ए बी चार है, बी सी छः है और सी ए आठ है। अब क्या दिया है, three sectors of triangle are drawn with centres A B and C, each with one centimetre radius, मतलब एक सेंटीमीटर रेडियस का कोने पे से एक सर्कल बनाते हैं, है ना, इस तरह का। Starting and terminating with the sides of the triangle are cut off, मतलब इतनी दूर ट्रायंगल की साइड से यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पे आके इस एरिया को हमने काट दिया, खत्म हो गया, अब यह नहीं बचा। उसी तरह का बी पे कर दिया एक सेंटीमीटर रेडियस का ही, और उतना ही सी पे भी कर दिया एक सेंटीमीटर रेडियस का। तो अब जो बचा हुआ है ट्रायंगल बच गया हुआ है उसका एरिया निकालना है। क्वेश्चन तो समझ में आ रहा है, अब अब बनेगा कैसे? क्वेश्चन का फिगर जब बन गया, क्वेश्चन समझ गया, बन अब इसको सॉल्व करने की बात है। किनको किनको समझ में आ गया अब तक? जिनको समझ में आ गया आराम से आंसर आ गया टेन पॉइंट वन।
नहीं समझ में आया तो ध्यान दो, अभी भी नहीं समझ में आ रहा है जिनको, वो ध्यान दे। हमें क्या करना है, इस पूरे ट्रायंगल का एरिया निकालना है। पूरे ट्रायंगल का तो एरिया निकाल सकते हैं और उसमें से जो काटा है उसको माइनस कर देंगे। तो अब सवाल यही है कि यह कितना काटा है, इसका रेडियस हमें पता नहीं है, है ना। तो मान लो ए पे कुछ इतना एक कुछ कट गया और उसी के बगल में अगर बी पे जो कटा उसको मैं रखता हूँ तो कुछ इस तरह का बनेगा, यह एंगल हमें नहीं पता है अभी। और जब सी को भी उसके बगल में रख देता हूँ तो कितनी एंगल बननी चाहिए, ए एंगल ए यहाँ पे बनेगा, एंगल बी इसमें बनेगा, एंगल सी इसमें बनेगा। टोटल कितना होना चाहिए, 180 डिग्री। यह जो कटा है तीनों को मैंने साइड बाय साइड रख दिया। ट्रायंगल के एंगल्स का सम 180 डिग्री सबको पता है। अब तो बन जाएगा, अब सॉल्व करके बता दो 10.1 आ रहा है। तो हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालना है, हीरोन फॉर्मूला से निकलेगा एरिया ऑफ ट्रायंगल। एस कितना होगा हमारे पास, 9, एस माइनस ए पाँच, एस माइनस बी तीन, एस माइनस सी एक। कितना हो गया, 9 को बाहर निकाल देता हूं मैं, स्क्वायर रूट के बाहर यह 3 हो जाएगा, 3 स्क्वायर रूट फिफ्टीन। और एरिया ऑफ सेमी सर्किल यह कितना हो जाएगा, पाई आर एक है स्क्वायर बाय टू, मतलब 3.14 का आधा कितना हो जाएगा, 1.57 सेंटीमीटर स्क्वायर तो होगा ही होगा सब में। सॉल्व करके निकाल सकते हो। अब इसको सॉल्व करना है, 10.1 आ जाएगा। इसको एग्जैक्ट सॉल्व करने का शॉर्ट ट्रिक नहीं है। अगर रूट फिफ्टीन की वैल्यू याद है वो लोग तो मज़े से कर सकते हैं, लेकिन आपको याद भी नहीं होगी, मुझे भी याद नहीं है। तो ये रूट फिफ्टीन जो है ये 4 से कुछ कम होगा, है ना, 4 से कुछ छोटा होगा, मतलब ये 12 से कुछ कम होगा, है ना, 12 से कम होगा। और उसमें 1.57 माइनस करना है, 1.57 12 से माइनस कर देंगे तो हमारे पास 10.43 से कुछ नीचे आना चाहिए इसका वैल्यू, 10.43 से कम होने चाहिए या 12 से कम होगा, ये 1.5 होगा एग्जैक्टली 1.57, तो 10.43 से कम होना चाहिए। वो वैल्यू सिर्फ यही है, है ना, बहुत नज़दीक की वैल्यू है 12.1, 12.2, 11.1, लेकिन सब एलिमिनेट हो गया इतने से से। और अगर रूट फाइव की वैल्यू मान लूँ मैं, रूट फिफ्टीन की वैल्यू याद है तब भी आराम से होगा। A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C and A B is equal to twice C D. The diagonals A C and B D meet at O. The ratio of area of triangles A O B and C O D is.
समझ में आ रहा है? सबसे पहले तो क्वेश्चन में डायग्राम बनाना होगा, बिना डायग्राम के तो कुछ हो नहीं सकता है। चलो सब एक डायग्राम पहले बना लेते हैं हम लोग। एक ट्रेपीजियम है हमारे पास, कुछ इस तरह का होगा, है ना, और इसके डायगोनल्स को भी ज्वाइन कर देता हूँ मैं, क्योंकि डायगोनल की ही बात है यहाँ पे। तो ये हमने ट्रेपीजियम बना दिया। अब देखो नाम कैसे कैसे देना है। A B is parallel to C D, A B और सी डी यही दोनों होंगे, ऊपर वाले और नीचे वाले। A B is equal to twice C D, मतलब क्या है, ए बी लंबा ज़्यादा है, यह ध्यान देना, अगर उल्टा हो जाएगा तो सब उल्टा हो जाएगा। फिर अगर उल्टा हो गया यहाँ पे लिखने में, नाम देने में गलत हो गया तो गलत हो गया क्वेश्चन। ए बी बड़ी वाली साइड है तो ए बी यह लंबी वाली साइड ए बी ए बी होगी, सी डी छोटी वाली साइड होगी। The diagonals A C and B D meet in O, O पे इन दोनों का इंटरसेक्शन हो गया। Ratio of areas of triangle A O B and triangle C O D, यह निकालना है हमें, ठीक है। कैसे निकालेंगे हम? हमें सिर्फ यही दिया है कि अगर ए सी डी से दो गुना ए बी है, मतलब अगर ये ए है तो ये टू ए है, इसके अलावा कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। सिर्फ इतनी ही इंफॉर्मेशन से हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। दिमाग में कुछ आ रहा है? देखो अब समझ में आ रहा है कुछ? यह एंगल और यह एंगल बराबर होगी क्योंकि ट्रेपीजियम है, A B is parallel to C D, दोनों एंगल बराबर होंगी, यह दोनों भी बराबर होंगे, वही बात है, पैरेलल एंगल है, अल्टरनेट एंगल्स होंगे पैरेलल लाइंस के बीच में। तो यहाँ से क्या मैं लिख सकता हूँ, triangle A O B is similar to triangle C O D, क्योंकि एंगल ए जो है वो एंगल सी के बराबर इन दोनों ट्रायंगल्स में, एंगल बी जो है एंगल डी के बराबर है, और एंगल ओ, ये दोनों बराबर होंगे, बिल्कुल होंगे, ऑपोजिट एंगल्स है, तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे। अब दो ट्रायंगल जब सिमिलर होते हैं तो उनका एरिया किस रेशियो में होता है? एरिया का रेशियो क्या होता है? स्क्वायर हो जाएगा, टू ए बाई ए उसका स्क्वायर, साइड के रेशियो का स्क्वायर कर देना है, हमें आ जाएगा answer four is to one, option C आ गया।
The lengths of the perpendiculars drawn from a point in the interior of an equilateral triangle to the respective sides are P1, P2, P3. The length of each side of the triangle is, और चार ऑप्शंस हैं आपके पास। बहुत छोटा सा क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। क्या समझ में आ रहा है कुछ, क्या कर सकते हैं इसमें हम लोग? हमें दिया हुआ है कि एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, उसके अंदर कोई एक पॉइंट है, है ना, उस पॉइंट से तीनों साइड के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है और उनकी लंबाई नाप ली गई है। तो हम लोग पहले तो एक ट्रायंगल बना लेते हैं, बड़ी सी ट्रायंगल में बनाता हूँ ताकि दिखे साफ साफ क्लियर हो। कुछ इस तरह की ट्रायंगल होगी, ठीक है। अब कोई एक पॉइंट ले लेना है इसके अंदर में, कहीं भी हो सकता है ये पॉइंट। यहाँ पे मान लो ले लेता हूँ मैं, इस पॉइंट से इस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, इस पर परपेंडिकुलर डाला और इस पर भी परपेंडिकुलर डाला, कुछ इस तरह का होगा, है ना। अब तीनों की लंबाई हमें दी हुई है, ये P1 है, यह P2 है, यह P3 है। अब P1, P2, P3 के टर्म्स में हमें इस पूरे सर्किल का सर्किल का साइड्स नापना है। क्वेश्चन अब समझ में आ गया हो क्या रहा है, तो क्या कर सकते हैं इसमें, क्या आ रहा है दिमाग में? देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्लिक करने के ऊपर है बस। इस पॉइंट से मैं तीनों कॉर्नर्स को भी ज्वाइन कर देता हूँ। इस कॉर्नर से इसको ज्वाइन किया, इसको ज्वाइन किया और इसको ज्वाइन किया, ठीक है। सभी साइड्स का नाम दे दो ए, बी और सी। ट्रायंगल ए बी सी का जो एरिया है यह तीनों छोटे ट्रायंगल के एरिया के सम के बराबर होगा ना। एक पार्ट यह हुआ, दूसरा पार्ट यह हुआ, तीसरा पार्ट यह हुआ। मतलब ये एरिया किसके बराबर होगा? Area of triangle A O B plus area of triangle B O C plus area of triangle C O A, इसके बराबर होगा यह।
ठीक है, अब इस ट्रायंगल का एरिया अगर निकालना हो हमें तो बेस पता है हमें, ए मान लेना है, नहीं पता है तो हाइट भी पता है, half into A into P one plus इसका बेस यह भी ए है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तीनों ए है, half A into P two plus half A into P three, मतलब क्या आ गया, half A P one plus P two plus P three. अब पूरी इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कितना होता है, square root three by four A square, याद है। यहाँ से हमारा ए कैंसिल हो जाएगा, यह टू <clears throat> यहाँ पे टू आ जाएगा, तो हमारा ए क्या बच गया, two divide by square root three P one plus P two plus P three, option A. देखो कैसे दिमाग को खोल के रखना है ज्योमेट्री के लिए, दिमाग सब तरफ से खुला होना चाहिए, कहीं से भी कुछ तो आइडिया आ जाए। If x cos square thirty degree into sine sixty degree is equal to tan square forty five degree into sec sixty degree into cosec sixty degree divide by cosec sixty degree, then the value of x is. Trigonometry का क्वेश्चन है यह, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री का। अगर वैल्यू सबकी पता है तो इन सब की वैल्यू पता होनी चाहिए। अब cos thirty, sine sixty, tan forty five degree, sec sixty degree, cosec sixty degree, अगर ये सब वैल्यूज़ पता है तब तो क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं है, और अगर नहीं पता, पता है तो कुछ हो ही नहीं सकता है इस क्वेश्चन में, कि जब तक अब इसकी किसकी वैल्यू नहीं पता है कॉस सिक्स थर्टी डिग्री की तो क्या कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते। याद है वैल्यूज़? कॉस थर्टी डिग्री कितना होता है, square root three by two. Sine sixty degree कितना होता है, कॉस थर्टी के बराबर ही होगा, वही हो जाएगा square root three by two, है ना। <clears throat> सेक सिक्सटी डिग्री क्या होगा, अच्छा उसके पहले tan forty five degree one, sec sixty degree one by cos sixty degree is equal to two, और लास्ट में है कोसेक सिक्सटी डिग्री, यह कितना होगा, one by sine sixty degree, two by square root three. इतनी वैल्यू सब पता होनी चाहिए इस क्वेश्चन को बनाने के लिए।
इसमें से एक भी नहीं पता है तो अटक जाएंगे हम लोग। कैलकुलेट करने के तरीके बहुत तरह के हो सकते हैं, चाहे कैसे भी हो, पता होना चाहिए। जैसे टेन फोर्टी फाइव वन होता है, यह हमेशा याद होना चाहिए। जैसे कि एक इक्वल ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बनता है, है ना, ये साइड ये साइड बराबर होगी तभी तो ये एंगल और ये एंगल 45 डिग्री दोनों होंगे। टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन होगा, ये बिल्कुल याद रहना चाहिए। और मुझे सबसे आसान लगता है कॉस सिक्सटी को याद कर लो, हाफ होता है, कॉस सिक्सटी डिग्री हाफ होता है, sine sixty, sine thirty degree cos sixty के बराबर होगा, वह भी हाफ हो जाएगा, है ना। या तो साइन थर्टी हाफ याद कर लो या कॉस सिक्सटी को हाफ याद कर लो, ठीक है। अब एक जब याद हो गया तो उससे हम लोग दूसरी वैल्यू साइन थर्टी निकाल सकते, साइन सिक्सटी निकाल सकते हैं, फिर उसी तरह से कॉस थर्टी भी निकल जाएगा और उससे आगे चल सकते हैं। और अगर सब याद है तब तो बहुत अच्छी बात है। जीरो वन जीरो किसने किसने याद किया है, zero one zero, root three by two half, one by two, root three by two, इस तरह से जो याद करते हैं वो सब याद किया तो भी बहुत अच्छी बात है। तो अब देखो हमारे पास क्या है, एल एच एस, एक्स तो एक्स रहेगा, कॉस स्क्वायर थर्टी डिग्री कितना होगा, कॉस थर्टी डिग्री हमारा था square root three by two, मतलब cos square thirty degree square root three by two का whole square into sine sixty degree. Sine sixty degree कितना होगा, वह भी square root three by two is equal to क्या दिया है, tan square forty five degree one, sec sixty degree, sec sixty degree आया है two, cosec sixty degree, cosec sixty degree है two divide by square root three, है ना। अब क्या आएगा हमारे पास, x into three square root three divide by eight is equal to, ये दो तो कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर रूट थ्री ऊपर आ जाएगा, तो स्क्वायर रूट थ्री भी कैंसिल हो गया, हमारा x क्या आ गया, eight by three, eight by three मतलब two two by three, option C. Values पता है तो बहुत आसान है, नहीं पता है तो बहुत। The sum and difference of angles are 135 degree and pi by 12 respectively. Then the value of angles in degrees measure are. ये आया हुआ क्वेश्चन है 2014 में टीयर 2 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, इसलिए मैंने इसको रखा भी है कि टीयर 2 में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, इतने आसान क्वेश्चंस भी आते हैं जो देखने में बहुत आसान लगते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा गड़बड़ा जाओ तो गड़बड़ भी हो जाती है। इसके लिए हमें क्या चाहिए, ये पाई बाई ट्वेल्व को डिग्री में कन्वर्ट करना होगा, है ना। पाई बाई ट्वेल्व कितना होगा, एक सौ अस्सी भाग बारह, पाई एक सौ अस्सी डिग्री होता है, एक सौ अस्सी भाग बारह पंद्रह डिग्री है। मतलब हमारे पास आ गया a plus B is equal to one thirty five degree और a minus B is equal to fifteen degree. याद है मैंने बताया था यहाँ से हम लोग सीधा a की वैल्यू लिख देते हैं सेवेंटी फाइव डिग्री और b की वैल्यू लिख देते हैं सिक्सटी डिग्री। याद है यह कैसे लिखा था? आंसर आएगा यही आएगा, कैसे निकालते हो उसके ऊपर बात है, वो अलग बात है, लेकिन शॉर्ट ट्रिक यही है। जब हमारा ये इक्वेशन आ गया a plus B equal to one thirty five degree और a minus B equal to fifteen degree, तो a को सीधा पचहत्तर डिग्री लिखना है और कुछ नहीं करना है। कैसे आएगा ये देखो, अब यह तरीका सीखना है, याद रखने का कुछ नहीं है इसमें। इस दोनों को ऐड करेंगे, हमारे पास क्या आएगा, two A is equal to एक सौ पचास डिग्री है ना। तो a की वैल्यू सीधा लिखेंगे, यह करने जरूरी थोड़ी है, सीधा लिखेंगे ए is equal to, इन दोनों को ऐड मेंटली कर देना है, एक सौ पचास भाग दो पचहत्तर। बी निकालना हो तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ए ए हमारा कैंसिल हो जाएगा, टू बी इक्वल टू कितना आ जाएगा, एक सौ पैंतीस में से पंद्रह चला जाएगा, एक सौ बीस degree. Two B equal to एक सौ बीस डिग्री। इतना काम मेंटली कर देना है तो सीधा B equal to sixty degree लिख देंगे, है ना। यह एक स्टेप, छोटा सा स्टेप है, इसको दिमाग में कर देंगे तो हम लोग का डायरेक्ट आंसर आता है। इस क्वेश्चन को रखने का मेरा मकसद यही था, एक तो बताना ऐसे छोटे छोटे, बहुत छोटा क्वेश्चन है ये और बहुत ही मतलब माइन्यूट सा क्वेश्चन है। अगर पाई बाई ट्वेल्व को कैसे निकालना है ये याद है तब तो हो गया, और नहीं याद है तब फंसे रह जाएंगे। पाई बाई ट्वेल्व सारी की सारी कहानी इसके ऊपर है। और बाकी तो ये फ्री के नंबर है जो मिलना ही है, सबको मिल जाने चाहिए।